Hey guys, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। मैं सोनिया शर्मा आप सभी का welcome करती हूँ एक और न्यू ब्लॉग में। और जी ब्लॉग की स्टार्टिंग की है शाम के चार बजे से, तो आप सभी का welcome है। गाइस ब्लॉग में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा ब्लॉग को शेयर करना। चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अभी मैं ना रेस्ट करके उठी हूँ। आज मेरा काम ना सुबह ग्यारह बजे कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद फिर मैं सो गई और मैंने ना फ़ोन में अलार्म भर लिया। तो अभी चार बज चुके हैं, अभी मैं उठ गई हूँ। और क्या क्या करने वाली हूँ उठ के आज आप सभी के साथ मैं शाम का जो काम है मेरा, शाम वाला रूटीन, वही शेयर करूँगी। और अभी देखो पूरे घर में इतना मतलब अच्छा दिखाई दे रहा है, पूरा घर एकदम क्लीन साफ, क्योंकि कई दिन हो गए हैं ना साफ़ सफाई में लगे हुए। जैसे त्योहारों से पहले अभी चार पाँच दिन तो ये त्यौहार चल रहे थे, धनतेरस, छोटी दीपावली, बड़ी दीपावली, गोवर्धन, भैया दूज, और उससे पहले लगे हुए थे दस बारह दिन से सफाई में। तो जी पूरे घर की इतनी अच्छे से सफाई हो गई है कि पूरा साल चमकता रहेगा घर। तो नींद भी बड़ी अच्छी आती है, सुकून भरी नींद आती है। जब हमारा अगर काम पड़ा नहीं होता है ना, और अगर घर में गंदगी है तो नींद भी नहीं आती। अभी ये लगता है मेरे को तो सबके घर में बहुत ही सफाई होगी गाइस <laughs> त्योहारों के बाद। तो त्यौहार से पहले इतना जम के जो लग रहे थे ना, हर चीज़ की डीपली क्लीन जो कर दी थी, उससे घर में बड़ी ही रौनक आ चुकी है। एकदम घर मंदिर जैसा लग रहा है। और मंदिर तो मंदिर है ही, लेकिन घर भी मंदिर की तरह सजा हुआ है। तो मैं उठ के और फिर अपना मुंह धो के किचन में आई हूँ। अभी मैं बनाऊंगी चाय और खाने की तैयारी भी करनी है, लेकिन उससे पहले कई सारे काम हैं वे करने हैं। आज गाइस मैंने ब-, मतलब फुल रेस्ट किया है और दो तीन दिन मैं रेस्ट करने वाली हूँ, क्योंकि इतना काम है नहीं, जो डेली का रूटीन काम है वही है, तो उसके अलावा एक्स्ट्रा है नहीं। सोच रही हूँ दो तीन दिन रेस्ट कर लूँ, अगर बच्चों ने पति देव ने करने दिया तो, नहीं तो ये मेरे लिए कुछ ना कुछ काम एडवांस में रखते ही हैं। जैसे ही इनको लगता है कि मैं फ्री हूँ, ये तुरंत कोई ना कोई ऐसा काम लेके आते हैं, मतलब बखेर देते हैं। कहते हैं ना बखेड़ा बखेरना, तो वही चीज़ है। अभी सर्दी आ रही है तो सर्दी के कपड़े भी चालू हो जाएंगे निकलने और धरने। और आज मेरे को वीर की अलमारी भी जमानी है। वीर के कपड़े ना ऐसे ही फैले हुए हैं, तो उनमें से जो वीर नहीं पहनता ना, छोटे हो गए हैं, वे निकालने हैं। और जो वीर पहनता है, जिनको यूज करता है, वो रखने हैं। सोच रही हूँ किसी के बच्चे को दे दूँ जो छोटे हैं वीर से, हमारे यहाँ पे हैं तो पहन लेंगे बच्चे, वैसे वेस्ट जाए क्या फ़ायदा। तो जी बस चाय बन गई है, ये देखिए उबल चुकी है। आज ये गाय चाय पी लेते हैं और साथ में मैंने बिस्किट लिए, थोड़ी सी ली है नमकीन। सो के उठने के बाद ना चाय पी लेते हैं तो बड़ी फुर्ती और ताजगी आ जाती है, फिर एक जुनून के साथ काम में लग जाते हैं और दिल लगा कर भी काम करती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ बैठ कर सुकून से एक कप चाय की प्याली पीऊँगी, साथ में टीवी चल रहा है। हालांकि मेरी पसंद की मूवी नहीं है ये, वीर देखता है, लेकिन मैं वीर के साथ थोड़ा सा टाइम यहाँ पे बिताऊंगी। और वीर का तो आप देख लेना, यहीं पे बैठा बैठा क्या क्या करेगा ये, क्या क्या नहीं करेगा। तो इसने अपना एक बिस्किट का पैकेट ले लिया है और <clears throat> मैंने अपना अलग से लिया है। ये मेरे साथ नहीं खा के ऊपर बैठा है, मैं नीचे बैठी हूँ। हालांकि मैंने इसको बोला है बेटा सोफे पे कवर नहीं है, ख़राब हो जाएंगे, नीचे बैठ जाओ, लेकिन ये कभी कभी ज़िद्दीपन अपना दिखा देता है। और सोफे पे मैंने कवर धनतेरस वाले दिन लगा दिए थे, लेकिन उसके बाद मैंने गुस्से में दोबारा से उनको उतार के फोल्ड करके रख दिया है। और गुस्सा किस लिए गाय जितनी सफाई करी है आपने देखा, और उसके बाद जब मैं सोफे पर कवर लगा देती हूँ ना तो ये ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर देता है और उनको उतार के नीचे डाल देता है। तो दिन में चार पांच बार मैंने सोफे पे कवर लगाने पड़ते हैं और ये फिर उतार देता है, फिर मैं लगाती हूँ, फिर ये उछल के ऐसे कई बार लगाने तो गुस्सा आ जाता है मेरे को, ज़्यादा हाइपर हो जाती हूँ। फिर मैंने इसलिए सोचा कि इसका मैं पिटाई लगाऊँ क्या फ़ायदा है ना जी, तो उठा के उनको रख दूँगी, इतने इसकी छुट्टी है। और अभी मैं इसको कह रही थी कि पढ़ लो, लेकिन ये नहीं मान रहा है। ये देखिएगा और कह रहा ओनली मम्मी पंद्रह मिनट चला दो टीवी, तो नहीं बंद करने दिया। और बच्चा रोए वो मेरे को भी अच्छा नहीं लगता, तो इतना ये छुट्टी है ना इसकी दो चार दिन की, तो मैंने सोफे के कवर उतार कर रख दिए हैं। जब ये स्कूल जाने लगेगा तब उनको इस पर दोबारा से लगाऊंगी, और अगर नहीं लगाऊंगी तो गंदे हो जाएंगे सोफे। अभी हमारे मम्मी बेटों की यहाँ पे चल रही है नोक झोंक, <laughs> प्यार प्रेम प्रेम प्यार प्रेम वाली नोक झोंक है गाइस जी, ऐसे ही चलती रहती है। तो झाड़ू लगाते लगाते मुझे बीच में कुछ काम याद आ गया था, मैं वो काम करके फिर से यहाँ पे छोड़ के चली गई थी ना बीच में झाड़ू, तो अभी इसको कंप्लीट कर लेते हैं। और जी शाम के खाने में बनेगा आलू बैंगन की सब्जी। पकवान खाते ना कई दिन हो गए, बोर हो गए हूँ पूरियाँ खा खा के, तो आज मैं रोटी बनाने वाली हूँ और बस रोटी सब्जी बनाऊंगी, साथ में दूध ले लेंगे। लस्सी तो अभी नहीं पी रहे हैं, लस्सी रखी है एक्स्ट्रा, कढ़ी वगैरह बन जाती है, लेकिन सुबह के टाइम तो ले लेते हैं गुड़ के साथ, अच्छी लगती है। अभी सर्दी है ना तो गुड़ के साथ अच्छी लगती है, लेकिन शाम के टाइम तो नहीं भाई, मौसम चेंज है तो बच्चों की तबीयत ख़राब होने के चांस हैं और मेरी भी हो जाती है। तो झाड़ू कंप्लीट होने के बाद मैं आई हूँ वीर की अलमारी को सेट करने। इसके सारे कपड़े मैंने निकाल दिए हैं, ये देखिए इसके ढेर सारे कपड़े हैं और इनको मैं फोल्ड करके रख दी हूँ। आज रखूँगी फोल्ड करके, तीन दिन बाद पूरी अलमारी ऐसी फैली पाएगी। इसके ना मामा जी की शादी के हैं, दो जोड़ी कोट पैंट है और ये वाइट शर्ट है। पिछली बार अपने मामा के घर गया था तो इसके मामा जी ने दिलाए थे इसको ये दो जोड़ी।
लेकिन इसने एक बार भी ये पहने नहीं है और ये इसको ना छोटी हो गई है बाजू, तो ये कह रहा मम्मी मैं नहीं पहनूंगा, रखे रखे वो छोटे हो जाते हैं, नए के नए कपड़े हैं। कोट पैंट तो बस एक बार शादी में ही पहने थे। और अभी मैं सोच रही हूँ उनको ऐसे ही कहीं पर फेंकने के बजाय किसी के बच्चे को दे दें तो मेरे को भी सुकून रहेगा कि हाँ भाई बच्चे के कपड़े ऐसे मैंने नहीं फेंके, वेस्ट नहीं करे, और किसी के बच्चे ने पहने हैं तो वो भी पहने और मेरे को भी सुकून रहे कि मेरे बालक के कपड़े जो हैं वेस्ट नहीं हुए। और यहाँ पे ना ये जीन्स वगैरह हैं, सर्दियों की कोट वगैरह हैं, इन सबको निकाल के मैं लेके आई हूँ जो वीर को नहीं पहनने हैं वे, और जो वीर को पहनने हैं उनको अलग से फोल्ड करके रखूँगी, स्कूल के अलग से और जी घर में डेली यूज़ के अलग से। फिर इसके नए भी कपड़े आएंगे अभी, और जो रखे हुए हैं मैंने ना पिछले साल सर्दी के कपड़े पेटी में रख दिए थे, जो ऐसा लगता है ना छोटा है वो तो साथ के साथ दे देती हूँ कि एक साल बाद फिर पहनते हैं ना सर्दी में तो छोटा हो जाता है। और जो ये लगता है कि हाँ ये अगले साल आ जाएगा तो उसको मैं पैक करके रख देती हूँ, वो निकालूंगी कल या परसों में जब भी मेरे को टाइम मिलता है। आज मेरे पास अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैंने वीर की अलमारी में वो टाइम दे दिया। दीपावली से पहले ये अलमारी सेट नहीं करी थी इसी वजह से, तो अभी पैक कर लेते हैं और पकड़ा देते हैं। बच्चे आए हुए हैं बाहर लेने के लिए, मैंने बोल दिया था कि बेटा मैं इस टाइम निकाल के रख दूँगी, तो उन्होंने आकर आवाज़ लगाई, फिर मेरे को एकदम से ध्यान आया, मैं भूल गई थी, तो अभी दे देते हैं। और फिर मैं दोबारा से वीर की अलमारी में जो भी ये कपड़े थे ना फैले हुए थे तो ये मैंने कर दिए हैं फोल्ड। और सॉक्स का कभी भी जोड़ा मिलता नहीं है, इस वजह से मैं रखती हूँ एक सॉक्स को दूसरे सॉक्स में डाल के, तो फिर मिल जाती हैं, अलग अलग से गुम नहीं होती। ये ऐसे मैंने डाल देती हूँ। और हैंकी है, बेल्ट टाई इसकी सभी को एक साइड रखूँगी। जो इसके स्कूल की ड्रेस है जैसे गर्मियों की वो अब यूज नहीं होगी तो उसको भी अलग से रख दूँगी, सर्दी की निकाल दूँगी, है ना जी। तो स्वेटर वगैरह क्योंकि हल्की ठंड हो गई है तो हाफ बाजू की स्वेटर तो अभी भी पहन के जाने लगेगा, उसको आज निकाल के वॉश कर दूँगी। और उससे पहले मैं इसकी अलमारी को साफ़ कर देती हूँ, झाड़ू लेके आती हूँ। और ये इसमें ना टैल लग रही है चारों तरफ, नीचे पत्थर है फिर भी डस्ट आ जाती है, और थोड़ी सी भी डस्ट अगर कपड़ों में आ जाती है तो स्किन में प्रॉब्लम हो जाती है, खुजली होने लगती है, लाल लाल से दाने हो जाते हैं। और अभी तो मौसम चेंज हो रहा है तो सर्दी के जो कपड़े निकलेंगे, ऊनी कपड़े जो होंगे तो उनमें तो ये बहुत ही ज़्यादा होती है। तो ऊनी कपड़ों में वैसे ही खुजली लगने लगती है, मैं तो बहुत कम पहन पाती हूँ ऊनी कपड़े, हाथ पैरों में मेरे को तो ना दिक्कत हो जाती है। और ऊपर से अगर डस्ट आ जाती है उनमें तो फिर तो और भी काफ़ी दिक्कत वाली बात हो जाती है गाइस, है ना। तो जी बस ये साफ़ कर दिया, अब मैं इनको जमाऊंगी। और ये जो ग्रीन वाले रखे हैं वाली साइड, ये वीर की सर्दियों की स्कूल के ड्रेस है। बीच वाली है जो ये गर्मियों के हैं तो इनको अलग से रखूँगी। और कल या परसों में जो मैं पेटी खाली करूँगी ना, सर्दियों के कपड़े निकालूँगी जिसमें, उसमें गर्मियों के कपड़े उठा कर पैक करके रख दूँगी। तो मैंने एक बड़ी सारी पेटी बना रखी है। तो जब गर्मी आती है सर्दियों के उठा कर रख देती हूँ, सर्दी आती है तो गर्मियों के उठा कर रख देती हूँ। इस तरीके से करती हूँ ना मैं कपड़ों को मैनेज। और फिर ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं, कहाँ तक बेड में भरूँ, कहाँ तक अलमारी में भरूँ। हालांकि मेरे तो दो अलमारी हैं, उन्हीं में आ जाते हैं, नहीं आते तो फिर मेरे जो शादी का बेड है ना, उसमें मैं सूटकेस में ऐसे भर के उनको फिर रख देती हूँ। गर्मियों के भी फिर ढूंढने में टाइम लगता है, सर्दियों के भी। तो पेटी में एक ये पता रहती है, हाँ बच्चों के कपड़े इसमें हैं और मेरे इस अलमारी में। तो जी वीर की अलमारी तो जमा दी है, अब ये सॉक्स वगैरह इसमें जो एक्स्ट्रा थी इसमें डाल देते हैं। और अभी यहाँ से मैं कर दूँ थोड़ी सी सफाई और गाइस फिर बनाएंगे खाना और व्लॉग का भी यहीं पे एंड करेंगे। तो व्लॉग हो चुका है पूरा, बताना आज का व्लॉग आपको कैसा लगा है। ज़रा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आज के लिए था इतना ही, अब मिलते हैं न्यू व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।